मैं विशेश रूप से आज रामगड में होने वाले उपचुनाओं के लिए मैं प्रचारार्थ और यहां पर हमारे कारकरताओं का मनुबल बढ़ाने के लिए यहां पर आया हूँ मुझे खुशी है कि रामगड में कॉंग्रेस, जेएमेम, जेडियू और आमरे अनसभी सहियों की दलों का जो कैंडिडेट है उनके विजश्री हांसिल करने के लिए और जिस इस्तिथी में यह चुनाओं कंपल सरी लादा गया है यह आप सब समझते हैं कि आज खुले रूपते यह जो लड़ाई है यह न्याय और अन्याय के बीच में किस प्रकार से गवाहों को भटकाया जाता है, किस प्रकार से गवाहों को बदला जाता है, किस प्रकार से निरणय को बिलत तरीके से पेश करकर एक ऐसी नेत्री को जो जनता की विशयों को लेकर जनता को न्याय दिलाने के लिए जिसने नितुत्र किया उस नितुत्र के बदले उनको पांस साल की सजा दे दी गई और उसी के विरोध में आप देखेंगे कि ऐसे भी निरने जारखन में भी हुए हैं और अन्य राजमी भी हैं जहां पर भाजबा के जन प्रतिन लिए घोर अपराधिक फैसलों में अपराधिक गतिवीदियों में इन्वाल होने के बावजूद भी सजा अगर दी गई है तो उसकी संख्याप देख सकते हैं एक सभी लोग देख रहे हैं कि हम जिस अगर मैं मम्ता दीवीजी का उधारं दों तो जिस महिला का महने भर का बच्चा हो दूद्पीता बच्चा हो उसे निरने देने के पहले ही आठ दिन पहले जेल के सलाखों के पीछ डाल दिया गया है यह सब चीजेजे जनता के ओपर एक आकुरूष पैदा करती है जनता के मनों में आकुरूश पैदा करती है और जो नया प्रणाली है उसका सम्मान करते हूं मैं पुना कहना चाहूंगा कि देश की में जिस प्रकार की गतिविदियां चल रही हैं यह सब चिंतनी हैं रामगड का चुनाओ जारखंड की राजनीती के लिए अति महत्वपूर्ण है और सिर्फ जारखंड ले नहीं बलकि न्याय और अन्याय के बीच का फैसला यहां की जनता लेने जा रही है और मुझे विश्वास है कि हमारे जो उमिद्वार हैं बजरंग भाये उनको जनता का ममता जी के त्याक का बलिदान का और सभी लोगों का पूरा आशिरवाद मिलेगा और निश्चित रूप से हमारे प्रत्याशी बहुमतों से चुनता है अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना न भूले